हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? Tarot expert666 पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम जो रीडिंग कर रहे हैं वो candle wax reading होगी, जैसे कि आप देख ही रहे हैं। और मैंने आज का टॉपिक लिया है कि वो आपको लेकर क्या soch rahe hain। इस रिलेशनशिप में कुछ भी हो सकता है, आपकी सिचुएशन, ठीक है, सबके लिए डिफरेंट होगी, लेकिन आपको लेकर वो क्या soch rahe hain किसी भी सिचुएशन में, ये हम देखने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा जो भी मुझे पता चलेगा मैं आपको बताने वाली हूँ। आज की रीडिंग में उनका नेक्स्ट एक्शन भी हम देखेंगे, ठीक है। तो रीडिंग में जाने से पहले छोटी सी जानकारी है, पर्सनल रीडिंग के लिए आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक करना है, वहाँ जाके मुझे मैसेज कीजिए, मेरा whatsapp नंबर है, वहाँ पे मुझे मैसेज कीजिए, सारी जानकारी मिल जाएगी। बहुत ही अफोर्डेबल चार्जेस में लेती हूँ, ठीक है। विदेश में है तो भी बहुत ही अफोर्डेबल चार्जेस है। एक रिक्वेस्ट है मेरी गाइज, ओके, अगर आप कहीं भी मेरा नंबर देखते हैं तो मुझे कॉल मत कीजिए, ठीक है। फेसबुक पे, फेसबुक मेरा पेज है, वहाँ पे फॉलो करने की ज़रूरत है आपको, ठीक है। रिक्वेस्ट भेजने की ज़रूरत नहीं है, मुझे फॉलो कीजिए वहाँ पे, और इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कीजिए, ठीक है। डेफिनेटली आपको रील्स बहुत पसंद आएगी, एक बार चेक ज़रूर कर लीजिएगा, ठीक है। इसके अलावा मैंने बहुत सारी रीडिंग्स यहाँ पे Timeless डाली है, वो भी आप चेक कीजिए मेरे चैनल पे, ठीक है। आपको आई होप कि जब भी देखेंगे Timeless है तो जब भी देखेंगे आपको मैच कर सकती है, ठीक है। तो चलिए आज की रीडिंग करते हैं। आज candle wax reading करने जा रही हूँ, उनके मन में आपको लेकर क्या चल रहा है, चलिए स्टार्ट करते हैं गाइज, ओके। <clears throat> मैं चाहूँगी आप अपना मन शांत कर लीजिए और अपने इष्ट देव को याद कीजिए, उसके बाद अपने पार्टनर का नाम दोहराइए, ठीक है। चलिए देखते हैं क्या एनर्जीज है। ओके ओके गाइज, सबसे पहले एनर्जीज चेक करेंगे आपके पार्टनर जो भी हैं। देखिए स्टार साइन में मुझे लगता है कि कोई लियो है, ठीक है, सिंह राशि के हो सकते हैं आपके पार्टनर, या आपका साइन भी हो सकता है। इसके अलावा टॉरस मुझे कोई दिखा है, ठीक है, वृषभ राशि के। इसके अलावा पाइसिस कोई है, ठीक है। इसके अलावा एरीज भी है, ठीक है। लेकिन इसके अलावा कोई भी साइन हो सकता है। टॉरस मुझे बहुत इंपॉर्टेंट लग रहा है, लियो भी लग रहा है, ठीक है, पाइसिस है और एरीज, ठीक है। ये स्टार साइन मुझे आप दिखे हैं, लेकिन मैं हमेशा की तरह कहना चाहती हूँ कि स्टार साइन पे मत जाइएगा, क्योंकि रीडिंग फिर भी आपसे मैच कर सकती है, ठीक है। ये सभी स्टार साइन के लिए होती है, एक इंट्यूटिव रीडिंग है। ध्यान रखिए जितने मैसेज आपके लिए मिले ठीक है, और नहीं मिलते हैं तो भी आप सोचिएगा कि किसी और के लिए हैं या फिर कोई और रीडिंग जाके देखिएगा, ठीक है। बिल्कुल नेगेटिव मत सोचिए। चलिए देखते हैं कि आज की रीडिंग में क्या है, आपको लेकर वो क्या soch rahe hain। <clears throat> तो सबसे पहले देखिए, मुझे ऐसा लगता है कोई इंसान अपने या तो हेल्थ इश्यूज़ है इनको, या फिर कोई बीमारी थी, छोटी मोटी भी हो सकती है, बड़ी भी हो सकती है, लेकिन उसको रिकवर करने की कोशिश करें। मुझे ऐसा लगता है इंसान जो है अपने आप को रेडी कर रहा है, कुछ चीज़ें, कुछ पैटर्न्स जो है बदलने की कोशिश कर रहा है, अपने आप में चेंज बड़ा दिख रहा है इनमें, ठीक है। अपने आप को चेंज करने की कोशिश, यानी कि कुछ बदलाव ला रहे हैं अपने नेचर में, अपने फिज़िकल अपीयरेंस में। देखिए मुझे ऐसा लगता है कुछ लोग तो वाकई में अपना जो ड्रेसिंग सेंस भी चेंज करने वाले हैं, कुछ ना कुछ नयापन आपको इनके अंदर दिखेगा, ठीक है। कुछ बदलाव नज़र आ रहा है और कहीं ना कहीं बदलाव जो है किसी चीज़ के लिए रेडी होने के लिए, ठीक है? ये इमोशनली और मेंटली अपने आप को रेडी कर रहे हैं किसी चीज़ के लिए। कोई तैयार हो रहा है, कोई स्टार्ट करना चाहता है कुछ, ठीक है? इस तरह की एनर्जी मुझे आपके लिए दिखाई दे रही है। इसके अलावा ये कहीं ना कहीं फैमिली ड्रामास को झेल रहे हैं। मुझे लगता है कि इसी से बाहर आने के लिए कुछ तब्दीली अपने आप में, कुछ चेंजेस करने वाले हैं। मुझे ऐसा लगता है कोई ना कोई फैमिली प्रॉब्लम्स चल फंसे हुए हैं, फैमिली बहुत बड़ी है तो उनका काम काज या रेस्पॉन्सिबल पर्सन के होने के नाते बहुत कुछ इनको करना पड़ा है, ऐसा मुझे यहाँ पे फील होता है। लेकिन जो भी है फैमिली इश्यूज़ लग रहे हैं, ठीक है। लेकिन कई लोग यहाँ पे मैरिड भी लग रहे हैं, ठीक है, थर्ड पार्टी हो सकती है। यहाँ पे देखिए आपके पार्टनर जो है रातों को सो नहीं पाते, कोई ना कोई गलती हुई है इनसे, कोई ना कोई बात इनको सता रही है, किसी बात को लेकर बहुत ज़्यादा चिंतित दिखाई दे रहे हैं। ये चाहते हैं कि एक नया साइकिल शुरू हो। आपके लिए क्या एनर्जी है? यस, आपसे एक नया साइकिल शुरू करना चाहते हैं। जो भी प्रॉब्लम है, यानी कि देखिए अगर प्रॉब्लम नहीं भी है तो कोई ना कोई बात को लेकर ये आपसे नए, नया, नई शुरुआत चाहते हैं। एक साइकिल ख़त्म करके दूसरा साइकिल स्टार्ट करना, इस तरह की एनर्जी मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है। कहीं ना कहीं ये चाहते हैं कि आपको किसी बात की क्लियरिटी मिले जिससे आप इसके साथ दोबारा शुरुआत करो, ठीक है। किसी बात को पूछना आपसे या क्लियरिटी देना आपको, ये मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है, क्योंकि इनकी और आपकी काफ़ी सारी डिज़ायर्स है जो सेम मुझे यहाँ पे लग रही है, ठीक है। आप सेम पेज पे लग रहे हैं और कहीं ना कहीं ये जो है अपने अपने जीवन में कई डिज़ायर्स आपसे पूरी करना चाहते हैं, यानी कि आपसे बहुत सारे डिज़ायर जुड़ी हुई हैं। ये मुझे आज की रीडिंग में इनकी एनर्जी दिखाई दे रही है। ओवरऑल आपके जो पार्टनर है कहीं ना कहीं अपने आप को कोई चीज़ के लिए, आपसे न्यू स्टार्ट के लिए, मान लीजिए दूर रहते हैं या फिर आपसे बातचीत कम हो रही है तो दोबारा आपसे कनेक्ट होना चाहते हैं, उसी के लिए अपने आप को प्रिपेयर कर रहे हैं, ठीक है। ये मुझे यहाँ पे बहुत दिखाई दे रहा है। देखिए इनकी क्या है सोच आपके लिए, आपके रिलेशनशिप को लेकर। सोच मैं यहाँ पे देख रही हूँ कि ये बहुत ज़्यादा थिंकिंग कर रहे हैं, यानी कि देखिए ये लॉजिकल सोच रहे हैं कि प्रैक्टिकली सोच बहुत है इनकी कि आपके रिलेशनशिप में इनकी और आपकी क्या, कैसे मतलब रिलेशनशिप आगे बढ़ सकता है, क्या है आप में और इनमें कॉमन, क्या है मतलब क्या चीज़ है जो कि आपको इनको जैसे कहते हैं ना एक अजीब सा कॉन्टैक्ट या अजीब सा कनेक्शन फील होता है, ठीक है। ये लॉजिकल सोच रहे हैं और डेफिनेटली ये बहुत सारी चीज़ों को ऑब्जर्व भी करें। इनको आपके अंदर बहुत सारी ऐसी चीज़ें दिखाई देती हैं जिसका जिसका मतलब अभी तक इनको ज्ञान नहीं था, लेकिन ये कहीं ना कहीं उस चीज़ को एक्सपीरियंस कर चुके हैं जब आप मिले हो, ठीक है। जब से आप मिले हो कहीं ना कहीं बहुत सारी चीज़ें उन्होंने एक्सपीरियंस करी है करी है, यानी कि पहले इनको नहीं मालूम था। तो ये चीज़ें बहुत ज़्यादा इनको इंपॉर्टेंट दिखाई देती है आप में और कहीं ना कहीं ये आपको बहुत अच्छे से देख चुके हैं, मुझे ऐसा लग रहा है, ठीक है। आपको परख चुके हैं मतलब, ठीक है। आपके रिलेशनशिप में इनकी एनर्जी यही है कि आप इनके लिए बहुत बहुत क्लियर माइंड सेट हो, बहुत बहुत साफ़ सुथरे, मतलब जिसे कहते हैं ना साफ़ दिल के इंसान, चाहे मन में जो भी है वो साफ़ दिल से बोलते हो, ठीक है। इस तरह से सोच रहे हैं। कहीं ना कहीं ये ये मानते हैं कि ये जो डिज़र्व करते हैं इनको कभी ज़िंदगी में नहीं मिला। ये एक्चुअली अपने आप को <clears throat> जैसे कहते हैं ना अकेलापन बहुत फील करते हैं। ये किसी और के लिए चाहे बहुत तारे तोड़ लाएँ तो भी इनके लिए शायद अप्रिशिएशन नहीं है, लेकिन अगर आपके लिए कुछ भी छोटा सा भी काम करते हो तो आप इनको बहुत बहुत मतलब अप्रिशिएट करते हो उस बात के लिए। और ये बहुत मायने रखता है इनके लिए कि स्वार्थी रिश्ते तो इन्होंने बहुत देख लिए, लेकिन आप जैसा रिश्ता शायद ही कोई मिला हो, ठीक है।
आप अनकंडीशनल लव करते हो और कहीं ना कहीं कुछ डिमांड भी नहीं है आपकी। मुझे ऐसा लगता है कि आप अनकंडीशनल का मतलब ही होता है कि बिना शर्त के, ठीक है, कोई शर्त आपकी नहीं है, ठीक है। तो ऐसी चीज़ें मुझे इनके कनेक्शन में, आपके कनेक्शन में दिखाई दे रही है। और ये जैसे कहते हैं ना कि आपसे चाहते हैं कि आप कुछ एक्शन लो, लेकिन एनर्जी ये कह रही है कि ये आपसे चाहते तो है कि एक्शन लो, कुछ बताओ आप इनको, कुछ फैक्ट है, यानी कि चीज़ों को ये बहुत गहराई से देख रहे हैं, क्योंकि ये चाहते हैं कि आप इनसे कोई सच्ची बात बोलो, छुपाओ नहीं। अगर आपके दिल में कुछ है, देखिए रिलेशनशिप में आगे बढ़ने के लिए सच्चाई होनी चाहिए, ठीक है। कहीं ना कहीं इनको ये फील होता है कि आप भी कुछ ना छुपाएँ और ये भी ना कुछ छुपाएँ, ठीक है। जो भी आपके मन में खुल के बोले और खुल के चीज़ों को फेस करना सीखे, ठीक है। मैं आप यही देख पा रही हूँ कि ये जो है आपके रिलेशनशिप में बहुत कॉन्फिडेंट नज़र आ रहे हैं, आपके ऊपर बिलीव भी करते हैं कहीं ना कहीं, लेकिन ट्रस्ट इश्यूज़ आपके कारण कि आप बहुत कुछ छुपा जाते हो इस तरह से, ठीक है। हालांकि आपको लेकर कॉन्फिडेंट है कि आप यस यस रिलेशनशिप में आप लॉयल हो, लेकिन कहीं ना कहीं दूसरी बातों को लेकर ये बहुत उलझे हुए हैं कि आप इनसे कुछ छुपा रहे हो, ठीक है, इस तरह से। तो ये आपसे डेफिनेटली आप खुद मतलब जैसे कहते हैं ना कि रिलेशनशिप की ज़िम्मेदारी लेना चाहते हैं, आपने बहुत कुछ कर दिया लेकिन अब ये खुद अपनी तरफ से करना चाहते हैं, ये मैं देख पा रही हूँ, ठीक है। अम, क्या सोच रहे हैं currently? Wait second guys, excuse me. तो क्या सोच रहे हैं करंटली? करंटली देखिए मुझे ऐसा लग रहा है कि बहुत ज़्यादा चुपचाप बैठे हैं। मुझे ऐसा लगता है कि करंटली अगर आप ये रीडिंग देख रहे हो तो मुझे ऐसा लगता है या तो कोई या बेड पे या सोफे पे अपने आप चुपचाप अकेले मन चिंतन मनन कर रहे हैं, चुपचाप अकेले बैठे हैं, कुछ बोल नहीं रहे। करंटली क्या सोच रहे हैं, ये बहुत ज़्यादा अपने वर्क प्लेस से जुड़ी बातों को सोच रहे हैं, काम के सिलसिले में सोच रहे हैं कि मुझे आम, काम किसके द्वारा क्या करना चाहिए, मतलब अपने करियर साइड से इनकी बहुत सारी सोच लग रही है। लेकिन ये आपसे डेफिनेटली आपके बारे में सोचते हैं तो एक नई शुरुआत ही इनको दिखाई दे रही है। कहीं ना कहीं आपके लिए यही सोच रहे हैं करंटली कि आपसे कोई ना कोई जैसे कहते हैं ना नई शुरुआत हो, एक पैशनेट स्टार्ट हो, आपके लिए कोई प्लानिंग कर रहा है, आपके लिए कोई जैसे कहते हैं ना कि पहले से प्री प्लान कर रहा है कोई, इस तरह की बातें मुझे यहाँ पे फील हो रही है। और ये आपके साथ ग्राउंडेड या स्टेबल कुछ कमिटमेंट या वगैरह उसकी सोच रहे हैं, ठीक है। ये आपको अपने परफेक्ट पार्टनर तो मानते ही हैं, इसके अलावा इनको क्या करना पड़ेगा रिलेशनशिप में उसके लिए कोई ना कोई प्लान कर रहे हैं, यानी कि आपके रिलेशनशिप को और भी स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए कुछ ना कुछ इनके दिमाग में प्लान है। ये आपसे कमिटमेंट चाहते हैं। बहुत से लोग यहाँ पे कमिटमेंट की ही बात करेंगे, लेकिन आप अगर कमिटमेंट नहीं दे सकते हो तो ये फिर और कुछ प्लान कर रहे हैं, आपसे कोई वादा लेना चाहते हैं। देखिए वादा कोई शादी वगैरह का ही नहीं होता, लेकिन वादा ये भी होता है कि आप एक बहुत अच्छे दोस्त बन के रहें, ठीक है। इस तरह की मुझे यहाँ पे इनकी थिंकिंग नज़र आ रही है। और यस, ये नई शुरुआत करना चाहते हैं, कुछ भी हो, मसला कोई भी हो सकता है, यानी कि आप इनसे दूर हो, दूर रहते हो, आपका ट्रस्ट इश्यूज़ है, आपके पास ऑप्शन है, इनके पास ऑप्शन है, चाहे आप नो कांटेक्ट में हो, लेस कांटेक्ट में हो, तो भी आपसे नई शुरुआत करना चाहते हैं, ठीक है। तो कहीं ना कहीं इनके दिल में जो है जगलिंग से बाहर आ जाना चाहते हैं। माइंड में दो चीज़ें घूमती रहती है आपके लिए, लेकिन ये डिसीज़न नहीं ले पाते, लेकिन चाहते हैं कि पीसफुली सब कुछ हो जाए और इसीलिए बहुत ज़्यादा चीज़ों को एक नई शुरुआत की तरह देखते हैं, यानी कि आपसे जो भी मनमुटाव है, जो भी समस्या है, उसका समाधान इनको है और डेफिनेटली आगे चल के आपसे नई शुरुआत करेंगे। तो इनका नेक्स्ट एक्शन क्या हो सकता है? <clears throat> देखिए नेक्स्ट एक्शन मैं यही पर यही बताऊंगी कि नेक्स्टली ये क्या करने वाले हैं कुछ वीक्स में, कुछ दिनों में। ये देखिए, ये कंट्रोल जो है आपके रिलेशनशिप का अपने खुद के हाथ में लेने वाले हैं, ठीक है। ये चाहे आप अच्छा मानो इस बात को या बुरा मानो, ये अपने तरीके से काम करने वाले ज़्यादा पसंद करते हैं, ठीक है। क्योंकि इनको ये लगता है कि जो ये सोच रहे हैं, थोड़ा सा इनको ये लगता है कि मैं चीज़ों को हैंडल करने में ज़्यादा सक्षम हूँ, ठीक है। इस तरह से देख रहे हैं, यानी कि आपको प्रोटेक्ट करना, रिलेशनशिप को चलाना, सारी ज़िम्मेदारी खुद के हाथ में लेना चाहते हैं। क्योंकि कुछ चीज़ें आपके साथ जब क्लियर होगी तो इनको वाकई में हार्ट ब्रेक से बाहर आने की कोशिश करेंगे। मुझे ऐसा लगता है कुछ लोग एक दूसरे से कुछ ऐसी बातें कह चुके हैं जिनसे आपका हार्ट ब्रेक हो चुका है, लेकिन ये बातें जो है कहीं ना कहीं ख़त्म होने के कगार पे हैं और आपके पार्टनर जो है जब अपनी हाथ हार्ट की हीलिंग करें और दोबारा आपके लिए कोई एक्टिव होना चाहता है, ये मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ। उनका नेक्स्ट एक्शन क्या होगा? आपको प्रोटेक्ट करना, आपके रिलेशनशिप के बागडोर अपने हाथ में ले लेना, कहीं ना कहीं थोड़ा सा ईगो को साइड में रख के आपके साथ वाकई में एक्शन लेने की कोई तैयारी करना, प्री प्लानिंग करना, ठीक है। और ये कहीं ना कहीं बैलेंस क्रिएट कर देना चाहते हैं रिलेशनशिप में। जहाँ पे अनबैलेंस चीज़ें हो रही थी आपके साथ, वहाँ पे बैलेंस होगा, हील होंगे आप लोग और कहीं ना कहीं आपको बहुत ज़्यादा स्टॉक करते नजर आ रहे हैं। कुछ लोगों के लिए मुझे ये भी लग रहा है कि ये नेक्स्ट आपसे ही मीटिंग करेंगे, ठीक है। <clears throat> जो भी सिचुएशन है उनमें इनका नेक्स्ट एक्शन आपसे मीटिंग करने का है। यहाँ पे देखिए ये आना चाहते हैं और डेफिनेटली जैसे कहते हैं ना कि ये श्योर है आपके बारे में और इनके बारे में, तो ये आएंगे लेकिन स्लो एनर्जी में आएंगे, यानी कि थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन जब भी आएंगे ये कुछ ऐसा वैसा नहीं कहेंगे, कुछ पुख्ता चीज़ कहेंगे आपसे, ठीक है। तो कन्वर्सेशन और मीटिंग आते हुए नज़र आ रही है और कहीं ना कहीं आज आपके लिए दिया बहुत इंपॉर्टेंट होगा। आई के आपके पास आसपास कोई दिया है, कोई जैसे जैसे मैं कैंडल जला रही हूँ वो तो ठीक है <laughs> लेकिन आपके आसपास कोई दिया जला रखा है आपने, ठीक है, भगवान का कोई दिया है या कुछ भी है, तो वो आज आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। तो आज की रीडिंग में बस इतना ही गाइज, और मैं जाने से पहले आपके लिए कुछ मैसेजेस ज़रूर पढ़ूंगी आपके पार्टनर के। चलिए देखते हैं आपके लिए क्या मैसेज है। कहाँ उड़ चली मेरे पगमानों पे पंख लगा के। बहुत ही प्यारा सॉन्ग है, पर मुझे इंस्टेंट याद आता है तो मैं आपको ज़रूर सुनाती हूँ, क्योंकि गाइस कहीं ना कहीं इनमें जो है कुछ आपके रीडिंग के लिए भी होगा, ठीक है। सबसे पहले हमारे पास कार्ड है moving on is not easy, यानी कि ये कहीं ना कहीं मूव ऑन करने की सोच रहे थे, आपसे दूर जाने की सोच रहे थे, तो इनको ये लगता है कि मूव ऑन करना अभी ईजी नहीं होगा, ठीक है। ये वापस आपसे कनेक्ट होना चाहते हैं। You are mostly in my dreams at night, yes, आप हमेशा रात में इनके ख्वाबों में होते हो, ठीक है, आप हमेशा रात में ही होते हो इनके पास ख्वाबों में। Can we talk right now, yes, आपसे अभी बात करना चाहते हैं, क्या आप इनसे बात कर सकते हो, ये आपसे पूछ रहे हैं, तो यस मैं इनका मैसेज कन्वे कर देती हूँ।
आप जो है अगर बात करना चाहते हैं तो बिल्कुल आप बात कर सकते हैं, ठीक है। You are my favourite person all the time, यानी कि आप हमेशा के लिए इनके लिए फेवरेट होगे, चाहे कितने ही लोग इनकी ज़िंदगी में आ जाए, पर यू आर द वन, ठीक है। नेवर शो योर सैडनेस, यानी कि अपने दुख जो है किसी से शेयर मत करो, शो मत करो। इस तरह की वाइब्स मुझे यहाँ पे इनके कार्ड से नज़र आ रही है। चलिए और देखते हैं। तुम बिन जाऊँ कहाँ दुनिया में आके, बहुत ही प्यारा सॉन्ग है। कुछ ना फिर चाह सनम तुमको चाह के। Please give me another chance. Yes, ये मूव ऑन कर रहे थे या आप मूव ऑन कर रहे थे मुझे पता नहीं, लेकिन हाँ ये अनदर चांस मांग रहे हैं। एक चांस और दीजिए इनको, उनसे गलतियाँ हुई है तो उनके लिए वाकई में दोबारा कनेक्ट होना चाहते हैं। ये लम्हे ये पल हम बरसों याद करेंगे। यस, और कौन सा है हमारे पास कार्ड? यस, ये वाला। You are always in my mind. Yes <laughs> अभी इसी तरह का एक और मैसेज आया था, यू आर फेवरेट पर्सन और you are mostly in my dreams at night, ये वाला था, ठीक है। और अब आया है you are always in my mind, आप हमेशा इनके दिमाग में रहते हो, ठीक है। चलिए और देखते हैं। <clears throat> मेरे दिल में आज क्या है, तू कहे तो मैं बता दूँ। यस, आप कहेंगे तभी बताएंगे। यस, आपके लिए सॉन्ग है गाइज। और देखते हैं हम। स्टॉप क्राइंग, अगर आप इनको याद कर रहे हो, रोते हो आप, तो ये आपसे कह रहे हैं कि बिल्कुल रोना बंद कीजिए, ठीक है। चलिए और देखते हैं। मेरे पास है तुम, तुम, तुम्हारा प्यार चाहिए मुझे जीने के लिए। यस, ये सॉन्ग है गाइस, तुम्हारा प्यार चाहिए। ओके नेक्स्ट, प्यार देना चाहता हूँ तुमको। यस, कहीं ना कहीं आपको प्यार देना चाहते हैं। चलिए और देखते हैं। अब नेक्स्ट है हमारे पास, आज फिर तुम पे प्यार आए। <laughs> क्या बात है, बेहद और बेहिसाब आए। तो क्या बात है, कोई आपको मन से याद कर रहा है, मुझे ये फील हो रहा है। आपके जो मैसेज आ रहे हैं उसको वाकई में मैं इग्नोर नहीं कर पाऊँगी। देखिए एक जैसे मैसेज और कहीं ना कहीं आपसे can we talk right now, और देखिए तुम बिन जाऊँ कहाँ, प्यार देना चाहता हूँ, आज फिर तुम पे प्यार आए, <laughs> तुम्हारा प्यार चाहिए मुझे जीने के लिए। और क्या कहूँगा इस <laughs> never compare yourself with others. Okay, आप हमेशा अपने आप को किसी से कंपेयर मत कीजिएगा, आप अलग हो, बिल्कुल अलग हो, ठीक है। Can you trust me once, आप इनके ऊपर विश्वास कर सकते हो एक बार, ठीक है। क्योंकि मुझे लगता है मेरे व्यूअर्स जो है काफ़ी विश्वास करके देख रहे हैं, लेकिन आपकी तरफ से मैंने मतलब इनके पार्टनर की तरफ से कुछ वो नहीं होता, ठीक है। क्यों दिखे मुझे तो सिरहाने मेरे, तो आप बता सकते हो कि आप इनको सिरहाने क्यों मिलते हो या दिखते हो, ठीक है। तो आज की रीडिंग में बिल्कुल इतना ही, और नेक्स्ट रीडिंग में ज़रूर मिलती हूँ गाइस, ठीक है। तब तक के लिए यस, मेरा वेट कीजिएगा, मैं नेक्स्ट रीडिंग में ज़रूर मिलती हूँ। Bye bye guys.